आज की वीडियो में हम आपके लिए एक और बहुत ही इंटरस्टिंग ट्रिक लेकर आए हैं जिसमें हम सीखेंगे कि हम 8 और 3 के टेबल को किस तरह फिंगर टिप्स के ऊपर याद कर सकते हैं तो इसके लिए आपने करना ये है कि 8 के टेबल को यूँ एक्विशन्स के साथ राइट कर लें फिर आपने 0 से लेकर 8 तक काउंटिंग लिखनी है और इसमें 4 को आपने 2 टाइम लिखना है कैसे हम देखते हैं जी फिर आपने क्या करना है यहां से आपने even numbers को लिखना है और 0 भी हमारे पास even है एट तक हम even number को लिखेंगे फिर even numbers को लिखें और यह देखें यह हमारे पास 8 का टेबल आ गया अब इससे next हम देखते हैं कि हमने 3 के टेबल को किस तरह finger tips के उपर याद करना है तो इसके लिए आपने करना यह है कि 3 by 3 का एक टेबल ट्राक अब हम counting लिखेंगे यहां हमने 1 से start करना है और यहां हम क्या करेंगे 0 लिख लेते हैं अब फिर हमने इस line के अंदर first row में हमने 0 यहां हमने 1 लिखना है यहां हम 2 लिखेंगे और last पे हम 3 लिखनेंगे अब इसको अगर हम rearrange करें और यह देखें यह हमारे पास 3 का टेबल बन गया I hope आप लोग सीख चुके होंगे कि हम किस तरह 8 और 3 के टेबल को fingertips के उपर just 3 seconds के अंदर हम इसको याद कर सकते हैं थैंक यू अलाव फेस